डियर व्यूअर्स, हमारे दृष्टि पीसीएस चैनल पर अब से हर रोज शाम छह बजे राज्य विशेष current affairs देखना न भूलें। धन्यवाद।
नमस्कार, Drishti IAS के today's GK प्रोग्राम में आपका स्वागत है। शुरुआत करते हैं पिछले सेशन के रिकैप से। पहला प्रश्न था, राष्ट्रीय कृषि और ग्रामीण विकास बैंक यानी नाबार्ड के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। एक, यह एक वैधानिक निकाय है। दो, यह सहकारी बैंकों और क्षेत्रीय ग्रामीण बैंकों का पर्यवेक्षण करता है। उपर्युक्त में से कौन सा यहाँ से कथन सही है या फिर है? इसका सही जवाब था एक और दो दोनों। अगला प्रश्न था, निम्नलिखित में से कौन सा इंडोनेशिया का सबसे पश्चिमी द्वीप है? इसका सही जवाब था सुमात्रा। अगला प्रश्न था, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। एक, ला नीना अल नीनो दक्षिणी दोलन की शीत अवस्था यानी कूल फेज होती है। दो, दक्षिण अमेरिका के अयनवर्तीय क्षेत्र यानी ट्रॉपिक्स में प्रशांत महासागर से सटे इलाकों में जब समुद्री जल की सतह का तापमान कम होता है तो इस पूरी घटना को ला नीना प्रभाव कहा जाता है। उपर्युक्त में से कौन सा यहाँ से कथन सही है या फिर है? इसका सही जवाब था एक और दो दोनों। अगला प्रश्न था, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। एक, इन पर्वतों की उत्पत्ति मेसोजोइक युग के अंत के आसपास हुई थी। दो, मोंट ब्लांक इस पर्वत श्रृंखला की सबसे ऊंची चोटी है। उपरोक्त कथन निम्नलिखित में से किस पर्वत श्रृंखला का वर्णन करते हैं? इसका सही जवाब था आल्प्स। अगला प्रश्न था, पूर्वी बारहसिंघा के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। एक, यह काजीरंगा और दुधवा राष्ट्रीय उद्यान में पाया जाता है। दो, इसकी तीन उप प्रजातियां हैं, लेकिन उनमें से केवल दो ही भारतीय उपमहाद्वीप में पाई जाती हैं। उपर्युक्त में से कौन सा यहाँ से कथन सही है या फिर है? इसका सही जवाब था केवल एक। अगला प्रश्न था, अरब प्रायद्वीप के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। एक, यह केवल लाल सागर, अदन की खाड़ी, अरब सागर और फारस की खाड़ी से घिरा हुआ है। दो, भौगोलिक दृष्टि से बिना कोई स्पष्ट सीमांकन रेखा के उत्तर में अरब प्रायद्वीप और सीरियाई रेगिस्तान मिल जाते हैं। उपर्युक्त में से कौन सा यहाँ से कथन सही है या फिर है? इसका सही जवाब था केवल दो। अगला प्रश्न था, मैरिटल रेप के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। एक, आईपीसी की धारा 375 बलात्कार को परिभाषित करती है, लेकिन नोशंस ऑफ कंसेंट को परिभाषित नहीं करती है। दो, केवल कनाडा और ऑस्ट्रेलिया में मैरिटल रेप को अपराध मानने वाला कानून है। उपर्युक्त में से कौन सा यहाँ से कथन सही नहीं है या फिर है? इसका सही जवाब था एक और दो दोनों।
अगला प्रश्न था, पैसिफिक रिंग ऑफ फायर के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। एक, इसे पैसिफिक रिम या सरकम पैसिफिक बेल्ट भी कहा जाता है। दो, दुनिया भर के लगभग पिचहत्तर प्रतिशत ज्वालामुखी और लगभग नब्बे प्रतिशत भूकंप इसी क्षेत्र में आते हैं। उपर्युक्त में से कौन सा यहाँ से कथन सही है या फिर है? इसका सही जवाब था एक और दो दोनों। अगला प्रश्न था, हाल ही में लैंसेट जर्नल में प्रकाशित एक रोगाणुरोधी प्रतिरोध संबंधी अध्ययन से जुड़े निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। एक, रोगाणुरोधी प्रतिरोध के चलते अब लाखों मौतें कॉमन इन्फेक्शंस की वजह से होने लगी हैं, जिनका इलाज पहले किया जाना संभव था। दो, रोगाणुरोधी प्रतिरोध यानी एंटी माइक्रोबियल रेजिस्टेंस की वजह से सबसे ज्यादा मौतें उप सहारा अफ्रीका और दक्षिण एशिया में हुई हैं। उपर्युक्त में से कौन सा यहाँ से कथन सही है या फिर है? इसका सही जवाब था एक और दो दोनों। अंतिम प्रश्न था, सारथी मोबाइल ऐप किसके द्वारा लॉन्च किया गया है? इसका सही जवाब था भारतीय प्रतिभूति और विनिमय बोर्ड। शुरुआत करते हैं आज के सेशन की। सबसे पहले देखेंगे अभ्यास प्रश्न। इलेक्टोरल बॉन्ड के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। एक, यह राजनीतिक दलों को चंदा देने का एक वित्तीय साधन यानी फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट है। दो, यह भारतीय रिजर्व बैंक द्वारा जारी किया जाता है। उपर्युक्त में से कौन सा यहाँ से कथन सही है या फिर है? केवल एक, केवल दो, एक और दो दोनों, या फिर ना तो एक और ना ही दो। इसका सही जवाब है ऑप्शन ए, केवल एक। इलेक्टोरल बॉन्ड राजनीतिक दलों को चंदा देने का एक वित्तीय साधन यानी फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट है, इसलिए कथन एक सही है। ये बॉन्ड एक हजार रुपए, दस हजार रुपए, एक लाख रुपए, दस लाख रुपए एवं एक करोड़ रुपए की राशि में जारी किए जाते हैं। इन्हें भारतीय स्टेट बैंक द्वारा जारी किया जाता है, इसलिए कथन दो सही नहीं है। तो इस तरह इस प्रश्न का सही जवाब है ऑप्शन ए, केवल एक।
हमारे वीडियो अंग्रेजी में देखने के लिए फॉलो करें हमारा ही दूसरा YouTube channel Drishti IAS English.
आज के सेशन का पहला प्रश्न है, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। एक, Global Hunger Index 2021 में भारत को 101वां स्थान मिला था। दो, Global Hunger Index यूएनडीपी द्वारा जारी किया जाता है। उपर्युक्त में से कौन सा यहाँ से कथन सही है या फिर है? केवल एक, केवल दो, एक और दो दोनों, या फिर ना तो एक और ना ही दो। इसका सही जवाब है ऑप्शन ए, केवल एक। केंद्र सरकार ने सुप्रीम कोर्ट को बताया कि हाल के वर्षों में किसी भी राज्य या केंद्र शासित प्रदेश में भूख से मरने की कोई खबर नहीं मिली है। Global hunger index concern world wide और वेल्थ हंगर हिल्फ द्वारा संयुक्त रूप से जारी किया जाता है। अतः कथन दो सही नहीं है। Global Hunger Index की गणना चार संकेतकों अल्प पोषण यानी under nourishment, child wasting, child stunting एवं बाल मृत्यु दर के आधार पर की जाती है। इसे पहली बार 2006 में जारी किया गया था। यह हर साल अक्टूबर में जारी किया जाता है। 2021 में इसका सोलहवां संस्करण जारी किया गया था।
Global Hunger Index 2021 में भारत को 116 देशों में 101वां स्थान मिला था, इसलिए कथन एक सही है। 2020 में भारत की रैंक चौरानवेवीं थी। तो इस तरह इस प्रश्न का सही जवाब है ऑप्शन ए, केवल एक। अगला प्रश्न है, अंतर्राष्ट्रीय दूरसंचार संघ के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। एक, यह संयुक्त राष्ट्र की एक विशिष्ट एजेंसी है। दो, इसका मुख्यालय जिनेवा में है। उपर्युक्त में से कौन सा यहाँ से कथन सही है या फिर है? केवल एक, केवल दो, एक और दो दोनों, या फिर ना तो एक और ना ही दो। इसका सही जवाब है ऑप्शन सी, एक और दो दोनों, यानी दोनों कथन सही हैं। हाल ही में भारत को फिर से चार साल यानी 2019 से 2022 तक के कार्यकाल के लिए आईटीयू परिषद के सदस्य के रूप में चुना गया है। भारत उन्नीस सौ बावन से ही इसका नियमित सदस्य बना हुआ है। यह सूचना और संचार प्रौद्योगिकी के लिए संयुक्त राष्ट्र की विशेष एजेंसी है, इसलिए कथन एक सही है। यह संयुक्त राष्ट्र की सभी पंद्रह विशिष्ट एजेंसियों में सबसे पुरानी है। इसका मुख्यालय जिनेवा में है, इसलिए कथन दो भी सही है। तो इस तरह इस प्रश्न का सही जवाब है ऑप्शन सी, एक और दो दोनों। अगला प्रश्न है, सरकारी उधार यानी Government borrowings के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। एक, भारतीय संविधान की सातवीं अनुसूची के तहत केंद्र और राज्य सरकार को विदेश से ऋण जुटाने की शक्ति प्राप्त है। दो, यदि राज्य सरकारें केंद्र सरकार की ऋणी हैं तो उन्हें नए लोन के लिए केंद्र सरकार की सहमति लेना अनिवार्य है। उपर्युक्त में से कौन सा यहाँ से कथन सही है या फिर है? केवल एक, केवल दो, एक और दो दोनों, या फिर ना तो एक और ना ही दो। इसका सही जवाब है ऑप्शन बी, केवल दो। भारतीय स्टेट बैंक के आर्थिक सलाहकार के अनुसार वित्तीय वर्ष 2022-23 में केंद्र एवं राज्यों द्वारा ली जाने वाली संयुक्त उधारी यानी कंबाइंड बोरोइंग कम होने की संभावना है। संविधान का भाग 12 उधार के संदर्भ में बात करता है। संविधान का अनुच्छेद दो सौ बानवे केंद्र सरकार द्वारा लिए गए उधार एवं अनुच्छेद दो सौ तिरानवे राज्य सरकार द्वारा लिए गए उधार के बारे में बताता है। अनुच्छेद दो सौ तिरानवे के तहत यदि राज्य सरकारें केंद्र सरकार की ऋणी हैं तो उन्हें नए लोन के लिए केंद्र सरकार की सहमति लेना अनिवार्य है। अतः कथन दो सही है। संविधान की सातवीं अनुसूची की सूची एक की प्रविष्टि सैंतीस केवल केंद्र को विदेशों से लोन लेने की शक्ति प्रदान करती है, इसलिए कथन एक सही नहीं है। तो इस तरह इस प्रश्न का सही जवाब है ऑप्शन बी, केवल दो। अगला प्रश्न है, Miss Kerala मछली के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। एक, यह केवल केरल राज्य में पाई जाती है। दो, इसका आईयूसीएन स्टेटस वल्नरेबल है। उपर्युक्त में से कौन सा यहाँ से कथन सही है या फिर है? केवल एक, केवल दो, एक और दो दोनों, या फिर ना तो एक और ना ही दो। इसका सही जवाब है ऑप्शन डी, ना तो एक और ना ही दो, यानी दोनों कथन गलत हैं।
मछली प्रजनक Miss Kerala को वन्यजीव संरक्षण संशोधन विधेयक 2021 में शेड्यूल वन में शामिल करने से काफी आश्चर्यचकित हैं। डेनिसन बार्ब मछली को Miss Kerala कहा जाता है। यह केरल और कर्नाटक में पाई जाती है। अतः कथन एक गलत है। इसका आईयूसीएन स्टेटस एंडेंजर्ड है। अतः कथन दो भी गलत है। तो इस तरह इस प्रश्न का सही जवाब है ऑप्शन डी, ना तो एक और ना ही दो। अगला प्रश्न है 5G के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। एक, इसमें Millimetre wave spectrum प्रयोग किया जाता है। दो, इसमें अपग्रेडेड एलटीई का उपयोग होता है। तीन, यह 20 जीबीपीएस तक की स्पीड देता है। उपर्युक्त में से कौन से कथन सही हैं? केवल एक और तीन, केवल एक और दो, केवल दो और तीन, या फिर एक, दो और तीन। इसका सही जवाब है ऑप्शन डी, एक, दो और तीन, यानी सभी कथन सही हैं। अमेरिका में 5G वायरलेस नेटवर्क लागू होने के बाद भारत ने अमेरिका से आने और जाने वाली एयर इंडिया की कुछ उड़ानें रद्द कर दी थी। बाद में इसे फिर से बहाल किया गया। 5G टेक्नोलॉजी की विशेषताएं हैं, इसमें Millimetre wave spectrum 30 से 300 गीगाहर्ट्ज का प्रयोग होता है, जिससे काफी हाई स्पीड पर ज्यादा डेटा भेजा जा सकता है। इसमें अपग्रेडेड एलटीई यानी लॉन्ग टर्म इवोल्यूशन का उपयोग होता है। यह 20 जीबीपीएस यानी गीगाबिट्स पर सेकंड तक की स्पीड देता है, इसलिए विकल्प डी सही है। तो इस तरह इस प्रश्न का सही जवाब है ऑप्शन डी, एक, दो और तीन। अगला प्रश्न है, Mauritius के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। एक, यह मेडागास्कर द्वीप के दक्षिण पूर्व में स्थित है। दो, यह चार द्वीपों का समूह है। तीन, इसकी राजधानी Agaléga द्वीप पर स्थित है। उपर्युक्त में से कौन सा यहाँ से कथन सही है या फिर है? केवल एक, केवल एक और तीन, केवल दो और तीन, या फिर केवल दो। इसका सही जवाब है ऑप्शन डी, केवल दो। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और Mauritius के प्रधानमंत्री प्रविंद कुमार जगन्नाथ ने संयुक्त रूप से Mauritius में भारत की सहायता से चलाए जाने वाले सोशल हाउसिंग यूनिट्स प्रोजेक्ट्स का उद्घाटन किया। Mauritius हिंद महासागर में स्थित एक द्वीपीय देश है। यह मेडागास्कर के पूर्व में स्थित है, इसलिए कथन एक गलत है। Mauritius और मेडागास्कर के बीच रीयूनियन द्वीप है। Mauritius चार द्वीपों का समूह है। ये चार द्वीप Mauritius, Rodrigues, Agaléga और सेंट ब्रेंडन है। अतः कथन दो सही है। इसकी राजधानी पोर्ट लुइस Mauritius में स्थित है, जहां पर अधिकांश आबादी रहती है, इसलिए कथन तीन सही नहीं है। तो इस तरह इस प्रश्न का सही जवाब है ऑप्शन डी, केवल दो। अगला प्रश्न है, इस्लामिक सहयोग संगठन के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। एक, यह संयुक्त राष्ट्र के बाद दुनिया का सबसे बड़ा अंतर सरकारी संगठन है। दो, भारत इसका सदस्य नहीं है, लेकिन इसे ऑब्जर्वर स्टेट का दर्जा प्राप्त है। उपर्युक्त में से कौन सा यहाँ से कथन सही है या फिर है? केवल एक, केवल दो, एक और दो दोनों, या फिर ना तो एक और ना ही दो। इसका सही जवाब है ऑप्शन ए, केवल एक।
इस्लामिक सहयोग संगठन यानी organisation of Islamic cooperation OIC संयुक्त राष्ट्र के बाद दुनिया का दूसरा सबसे बड़ा अंतर सरकारी संगठन है। अतः कथन एक सही है। सत्तावन देश इसके सदस्य हैं। यह अंतर्राष्ट्रीय शांति और सद्भाव को बढ़ावा देने की भावना से मुस्लिम दुनिया के हितों की रक्षा करने का प्रयास करता है। भारत ना तो इसका सदस्य है और ना ही इसे ऑब्जर्वर स्टेट का दर्जा प्राप्त है, इसलिए कथन दो गलत है। तो इस तरह इस प्रश्न का सही जवाब है ऑप्शन ए, केवल एक। अगला प्रश्न है, Justice Clock किस राज्य या केंद्र शासित प्रदेश में लॉन्च किया गया है? दिल्ली, कर्नाटक, असम या फिर गुजरात? इसका सही जवाब है ऑप्शन डी, गुजरात। हाल ही में सुप्रीम कोर्ट ई समिति के अध्यक्ष जस्टिस डी वाई चंद्रचूड़ ने गुजरात उच्च न्यायालय के लिए दो डिजिटल सेवाओं का उद्घाटन किया। ये दो सर्विसेज Justice Clock एवं अदालती शुल्क का इलेक्ट्रॉनिक भुगतान है। Justice Clock एक एलईडी डिस्प्ले है। इसे गुजरात हाईकोर्ट परिसर के पास एक चौराहे पर जमीन से सत्रह फीट की ऊंचाई पर लगाया गया है। इस Justice Clock में गुजरात में जस्टिस डिलीवरी सिस्टम के महत्वपूर्ण आंकड़ों को प्रदर्शित किया जाएगा। तो इस तरह इस प्रश्न का सही जवाब है ऑप्शन डी, गुजरात। अगला प्रश्न है, Tahiti द्वीप के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। एक, यह मध्य दक्षिण प्रशांत महासागर में स्थित है। दो, पपीते फ्रेंच पोलिनेशिया की राजधानी और प्रशासनिक केंद्र है। उपर्युक्त में से कौन सा यहाँ से कथन सही है या फिर है? केवल एक, केवल दो, एक और दो दोनों, या फिर ना तो एक और ना ही दो। इसका सही जवाब है ऑप्शन सी, एक और दो दोनों, यानी दोनों कथन सही हैं। वैज्ञानिकों की एक टीम को दक्षिण प्रशांत में Tahiti द्वीप के पास कोरल की काफी लंबी संरचना का पता चला है। यह कोरल संरचना काफी पुरानी है और देखने में लगभग एक गुलाब की तरह है। बताया जा रहा है कि क्लाइमेट चेंज और मानवीय गतिविधियों का इस पर असर नहीं पड़ा है। यह मध्य दक्षिण प्रशांत महासागर में स्थित है, इसलिए कथन एक सही है। यह फ्रेंच पोलिनेशिया का सबसे बड़ा द्वीप है। पपीते फ्रेंच पोलिनेशिया की राजधानी और प्रशासनिक केंद्र है, इसलिए कथन दो सही है। तो इस तरह इस प्रश्न का सही जवाब है ऑप्शन सी, एक और दो दोनों। अंतिम प्रश्न है, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। एक, काका कालेलकर आयोग का गठन वर्ष उन्नीस सौ नवासी में किया गया था। दो, मद्रास राज्य बनाम चंपकम दोराई राजन मामला अन्य पिछड़ा वर्ग कोटे से संबंधित है। उपर्युक्त में से कौन सा यहाँ से कथन सही है या फिर है? केवल एक, केवल दो, एक और दो दोनों, या फिर ना तो एक और ना ही दो। इसका सही जवाब है ऑप्शन बी, केवल दो। हाल ही में सुप्रीम कोर्ट ने national eligibility cum entrance test यानी नीट में अन्य पिछड़ा वर्ग के उम्मीदवारों के लिए कोटा की संवैधानिकता को बरकरार रखा।
पहला पिछड़ा वर्ग आयोग उन्नीस सौ तिरपन में संविधान के अनुच्छेद 340 के तहत राष्ट्रपति के आदेश द्वारा गठित किया गया था। पहले पिछड़ा वर्ग आयोग को काका कालेलकर आयोग के नाम से भी जाना जाता है, इसलिए कथन एक गलत है। इस आयोग ने 1955 में अपनी रिपोर्ट सौंपी थी। मद्रास राज्य बनाम चंपकम दोराई राजन मामला अन्य पिछड़ा वर्ग कोटे से संबंधित है, इसलिए कथन दो सही है। इस मामले में मद्रास राज्य के एक आदेश को चुनौती दी गई थी, जिसमें जाति के आधार पर इंजीनियरिंग और मेडिकल कॉलेजों में सीटों का बंटवारा करने का आदेश दिया गया था। तो इस तरह इस प्रश्न का सही जवाब है ऑप्शन बी, केवल दो। अब नोट कर लेते हैं आज का अभ्यास प्रश्न। अल्टीमीटर के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। एक लॉयल एस्पेनशीट ने इसका पेटेंट लिया था। दो, इसे 1930 के दशक के अंत में विकसित किया गया था। उपर्युक्त में से कौन सा यहाँ से कथन सही नहीं है या फिर है? केवल एक, केवल दो, एक और दो दोनों, या फिर ना तो एक और ना ही दो। इसका उत्तर हमें कमेंट सेक्शन में जरूर भेजिएगा। अगले सेशन में नए प्रश्नों के साथ मिलेंगे, तब तक के लिए धन्यवाद।